आपका सेकंड क्लास में प्लेसमेंट क्लियर है। आप सबको यहाँ पे मॉक टेस्ट के अलावा और भी क्या क्या चीज़ें मिलती है आप सबसे
Good evening, good evening all of you and नमस्कार एंड जय श्री राम आप सभी को।
सारे exam.
तो आज स्टार्ट करेंगे हम लोग, वैसे रैंडम वेरिएबल वगैरह कुछ देखेंगे, बट उसके पहले जो थोड़ी बहुत कुछ बची हुई चीज़ें हैं उनको आज यहाँ पर करेंगे। मीन मीडियन मोड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो उनको बताना ज़रूरी है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है आगे करेंगे इसके। जय श्री राम, नमस्कार एंड हरि ओम हरि ओम। तो आज सबसे पहले एक बात बता देता हूँ जो रिलेशन बताता है किसको, रिलेशन बिटवीन, मैंने बताया था आपको रिलेशन बिटवीन मीन हो गया, ठीक है, मीडियन हो गया, मीड मीडियन एंड मोड। अगर हम इन तीनों में रिलेशन देखें तो मैंने आपको बता चुका था रिलेशन, ठीक है, ओके। उसके बाद एक ग्राफिकल से भी हम देख सकते हैं कि इनका रिलेशन क्या होता है। देखिए ये मैंने एक खींचा और ये है आपका पॉइंट। तो अगर कोई फ्रिक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से हो रहा है, फ्रिक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन देखिएगा अगर इस शेप में होते हैं तो ये जो फ्रिक्वेंसी अगर इस फॉर्म में अगर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, इसका मतलब क्या होता है, ये केस मतलब जस्ट साइमेट्रिक, आधा इधर से वैसे ही इधर, जितना हायर पॉइंट बढ़ते जा रहा है फिर वैसे ही लोअर पॉइंट हो रहा है। तो इन तीनों के केस में मीन हो गया, यानी कि मीन हो गया या फिर मीडियन हो गया या फिर मोड हो गया, आपस में इक्वल होते हैं। ये इसको बोलते हैं साइमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन। जब आपका जो है फ्रिक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा हो, सिमिलरली जिस वेव से आगे बढ़ते हैं फिर एकदम टॉप पे पहुँचते हैं, फिर जस्ट वैसे ही अपोजिट में डाउन होना चालू हो जाता है। तो इस केस में मीन मीडियन मोड आपस में कैसा होता है, इक्वल होता है, ठीक है। ये पहला केस हो गया आपका। इसी प्रकार अगर मैं बोलूं दूसरा केस, सेकंड केस ये होता है कि जब आपके फ्रीक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से हो, सबसे पहले जो है अगर फ्रिक्वेंसी इस केस में अगर बढ़ते हुए जा रहा है, ठीक है, मतलब लाइक इस तरह से बढ़ते हुए जा रहा है, फिर अचानक से डाउन हो जा रहा है, तो ये वाला केस अगर जब बनता है जब कभी भी, तो इस केस में आपका देखो ये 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 क्या हो रहा है, अचानक से पहले धीरे धीरे बढ़ रहा है, धीरे धीरे बढ़ रहा है, फिर बढ़ रहा है, फिर अचानक से डाउन हो जाता है। तो ये अगर ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, अभी इसके एक एग्जांपल दूँगा जो आपको दिखाई देगा कि कब बराबर होगा कब बड़ा होगा, ठीक है। तो इस केस में ये जो टॉप वाला जो है ये मोड हो गया, मोड को अपन किससे डिनोट करते हैं बेटा, जेड से डिनोट करते हैं, तो मोड ये हो जाएगा, और उसके जो नीचे आएगा तो ये मीडियन होगा, ये वाला बीच का पॉइंट आपका जो है यहाँ पर ये मीडियन होगा, और इसके नीचे फिर यहाँ पर एक मीन होगा, मीन। तो इस केस में एक्स बार, मीडियन और मोड, ये जो है ऐसे रिलेशन में करते हैं, ठीक है। तो ये तीनों में रिलेशन ये हो गया। अब यहाँ पर के केस में क्या हो गया, इस केस में तो ये जो एक्स बार है, एक्स बार को क्या बोलते हैं, मीन। मीन सबसे छोटा होगा किससे, मीडियन से, और इससे बड़ा कौन होगा, जेड हो जाएगा। इस केस में जेड सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। ये सेकंड केस था। आओ थर्ड केस में देखो, तीसरा केस में जो ग्राफ बन रहा है, अगर ये ग्राफ का फ्रिक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन पहले ही टॉप पर हो जाए, पहले ही सबसे हाई हो जाए, फिर डाउन होना चालू हो जाए, इसका ग्राफ लाइक ऐसा, पहले ही बढ़ जाएगा एकदम टॉप पे, फिर ऐसे गिरेगा, ठीक है, धीरे धीरे डाउन होगा। तो इस केस में क्या होगा, ये ग्राफ से भी आपको पता रहना चाहिए ऐसा। तो ये जो है आपका मोड ही होगा, ये आपका मोड मीन्स जेड, फिर आपका मीडियन और फिर आपका मीन। मीडियन तो हमेशा बीच में ही होगा, मीडियन हमेशा, मीडियन हमेशा ऑलवेज क्या होंगे, बीच में ही होंगे, ठीक है। तो सिर्फ यहाँ पर अगर केस में देखेंगे तो क्या होगा, मोड जो है सबसे लेस देन होगा, इससे ऊपर, नीचे बैठो बाबू, हम्म होगा, सही सॉरी सबसे छोटा होगा, फिर मीडियन होगा और फिर एक्स बार होगा, ये रिलेशन बनता है, ठीक है। तो ये है आपका तीनों में रिलेशन। ये इस केस में दिखाई देगा तो आपका मीन और मोड और जो है मीडियन तीनों आपस में इक्वल होते हैं इस केस में। तो दो तीनों के केस में आपको क्या दिख रहा है, मीडियन आपका बीच में ही है, तीनों केस में मीडियन बीच में होता है। मीडियन कभी बड़ा नहीं होता, कभी भी मीडियन जो है, मीडियन जो होता है मीन और मोड से कभी बड़ा नहीं होता किसी भी केस में, ठीक है। जब आप कैलकुलेट करोगे, तीनों वैल्यू निकालोगे तो कभी भी मीडियन आपको बड़ा नहीं मिलेगा, किससे, न मोड से न ही मीन से।
अब इसके अगर एक एग्जांपल्स की बात करें, अगर हम एग्जांपल्स कैसा देखें तो जैसे सपोज करो मैंने एक दे दिया जीरो से दस, दस से बीस, टेन से twenty, twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty, ये दिया, ठीक है। ये आपका क्लास इंटरवल हो गया। और यहाँ पर फ्रिक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन दे रहा है। फ्रिक्वेंसी कैसा दे रहा है, दो पाँच सात, ठीक है, फिर पाँच दो। देखो कैसा डिस्ट्रीब्यूट हुआ, सबसे पहले दो गया, पाँच गया, फिर एकदम ये एक्चुअल में बीच वाला हुआ, ये लाइक इस तरह से हुआ ना, एकदम सेंटर में देखो सबसे बड़ा सात है, इसके ऊपर पाँच है, तो इधर भी पाँच है, जस्ट वैसे ही डाउन हो रहा है, यानी टॉप वाला फिर ये वाले नंबर फिर ये वाले नंबर, ये आपस में सिमेट्रिक डिस्टेंस हो रहे हैं, ठीक है। तो जैसे हाई से गया है वैसे ही डाउन होना चालू हो रहा है। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, तो इस केस के लिए क्या आना चाहिए, मीन मीडियन मोड आपस में इक्वल आना चाहिए। आइए देखते हैं, ठीक है। अब ये अपन क्या कैलकुलेट करेंगे, एक्स, एक्स कैसे निकालते हैं, दोनों का हाफ करके ऐड करके हाफ करते चल जाओ, तो just adding zero plus ten and divide by divided by two, तो क्या मिलेगा, फाइव मिल जाएगा यहाँ पर, ten plus ten twenty, thirty हो गया, थर्टी का फिफ्टीन हो गया, ये ट्वेंटी फाइव दे देगा, ये आपका थर्टी फाइव हो जाएगा, और ये forty plus fifty ninety, ninety का फोर्टी फाइव हो जाएगा। क्लियर है, ये x मिल गया। मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि फाइंड करेंगे मीन मीडियन मोड और चेक करेंगे कि इन केस के लिए क्या हो रहा है। मतलब हम क्वेश्चंस क्या बोल सकते हैं, find mean median and mode, relation देखना चाहते हैं कि क्या मिलने वाला है, क्या रियल में ऐसा होगा। उसके बाद अपन क्या निकालते हैं, डी एस निकालते हैं, और हमको तो सी एफ मीडियन भी चाहिए ना, तो मीडियन के लिए क्या कैलकुलेट करना रहता है बेटा, सी एफ कैलकुलेट करना पड़ता है, cumulative frequency, cumulative frequency calculate करनी पड़ती है। अब वो क्या रहता है, टू का टू ऐड करते हैं, टू प्लस फाइव सेवन यहाँ लिखते हैं, सात और सात चौदह हो जाता है, ठीक है, दो का दो, दो पाँच सात, सात सात चौदह, चौदह प्लस पाँच उन्नीस, उन्नीस प्लस दो इक्कीस, ठीक है। तो एन आपका आने वाला है ट्वेंटी वन आ गया, ठीक है। अब यहाँ से तो आपका क्या निकल जाएगा, मीडियन कैलकुलेट हो जाएगा, बच गया कौन, मीडियन हो गया। अब मैं निकालने वाला मोड, मोड तो यहीं से हो जाएगा, बच गया क्या, आपको डीएस कैलकुलेट करनी पड़ेगी, और डीएस बराबर क्या होता है, एक्स माइनस ए अपॉन में आई आई, और लास्ट में फिर क्या करेंगे, एफ का मल्टीप्लाई कर देंगे डीएस से, ठीक है। यही दो कॉलम हम लोग को एक्स्ट्रा चाहिए। तो बताओ भाई, डीएस कैलकुलेट करने के लिए ए चाहिए, ए किसको ले लो, ए चूज करना है बीच का, एक्स के बीच का ले लिया जाता है, तो 25 ले लो, बीच में है, तो ए तो मिल गया 25। डिफरेंस कितने का है सब में, टेन टेन का डिफरेंस है। तो क्या किया जाएगा, जब आपको डिफरेंस से दिख रहा है तो अब बताओ फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव करोगे तो कहीं ना कहीं आपको कितना मिलेगा, फाइव माइनस जब आप करोगे तो फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा माइनस का twenty, minus twenty divide by two का टेन, टेन करेंगे तो माइनस का टू मिलेगा, ठीक है। फिर माइनस वन यहाँ मिल जाएगा, क्यों? क्योंकि पंद्रह में से पच्चीस गया माइनस का दस होगा, माइनस दस को दस से डिवाइड करोगे तो वन आ जाएगा, फिर जीरो हो जाएगा। फिर thirty five minus twenty five करोगे तो फिर टेन आएगा, टेन को टेन से डिवाइड करोगे तो वन आ जाएगा। फोर्टी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव जो करते हो तो आपको क्या मिलने वाला है, ट्वेंटी, और twenty by ten is equal to two. फिर एफ का मल्टीप्लाई कर देना है, ये एफ है और ये डी एस है, इसका मल्टीप्लाई करो, टू टू ज़ा minus four, five minus one minus five, फिर जीरो, फिर फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव टू टू ज़ा फोर। क्लियर हुआ? तो इस केस में इसका सम कितना आने वाला है बेटा, देखो पाँच छः नौ, पाँच छः नौ जीरो आ जाएगा इसका सम। एफ इंटू डी एस कितना आने वाला है, जीरो आने वाला है, ठीक है। आओ देखते हैं सबसे पहले क्या निकालते हैं, ध्यान से देखोगे भाई, तीनों चीजें आप यहाँ पर कैलकुलेट करोगे। पहला मीन बताओ, मीन इस केस में क्या होता है, एक्स बार का फॉर्मूला क्या होता है, A plus summation F into D S divide by N into I. और आपको पता है ना डी एस ये टोटल कितना आ चुका है, जीरो, पाँच चार नौ, पाँच चार नौ कट चुका है। तो ओवरऑल ये ए, ए की वैल्यू कितनी है, twenty five, twenty five plus zero, तो एक्स बार मीन कितना मिल चुका, एक्स बार की वैल्यू ट्वेंटी फाइव ही आ चुकी, ठीक है। एक्स बार मीन कितना आ चुका, ट्वेंटी फाइव आ गया, ठीक है। सेकंड केस में क्या देखेंगे, दूसरा केस अगर मैं बोलूं मीडियन कैलकुलेट करें तो क्या होगा, और मीडियन के लिए बताया था सबसे पहले स्मॉल एम कैलकुलेट करते हैं, स्मॉल एम बराबर होता है एन बटे टू टर्म, और एन कितना है आपका twenty one by two term. अच्छा अब ट्वेंटी वन बाई टू करोगे तो कितना आएगा, जो कि ये है टेन पॉइंट फाइव आएगा। अब टेन पॉइंट फाइव सी एफ में कैलकुलेट करते हैं कि किसके बीच में लाई कर जाएगा, तो सात से ऊपर है, चौदह से अंदर है, तो इसी में आ जाएगा फोर्टीन में। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं इसका आंसर कितना आएगा, फोर्टीन आएगा। फोर्टीन के बीच में लाई कर रहा है, तो जब फोर्टीन के बीच में लाई कर रहा है तो इसके सामने वाला आपका क्लास इंटरवल हो जाता है, तो ट्वेंटी टू थर्टी और ये एफ यूज होगा और इसके ऊपर वाला सी हो जाता है ये। तो हम अगले लाइन में क्या लिखेंगे, कैपिटल एम बराबर फॉर्मूला लिखते हैं मीडियन का, क्या होता है, L one plus M minus C divide by F into I. और एल वन आपका देखना है उसके जस्ट सामने, फोर्टीन के जस्ट सामने वाला ट्वेंटी टू थर्टी, तो एल वन कौन हो गया, ट्वेंटी हो गया, तो एल वन जो है ट्वेंटी हो गया प्लस स्मॉल एम हमने निकाला फोर्टीन माइनस सी जस्ट उसके ऊपर होता है, और उसके ऊपर कितना आया था देख लो, फोर्टीन के ऊपर कितना था, सेवन है, और एफ कितना है, सेवन है, ठीक है, एफ भी सेवन ये भी सेवन, तो ये जो हो जाएगा seven divide by seven into दस, टेन का डिफरेंस है, तो ये बोलो ट्वेंटी प्लस चौदह में से सात गया सात, ठीक है, चौदह में सात गया सात बटा सात गुणा दस, कितना आ रहा है, वन ट्वेंटी वन आ रहा है, इक्वल नहीं आया, कहीं मिस्टेक तो नहीं किया है, एक बार देख लेते हैं कहीं मिस्टेक तो नहीं हुआ है। स्मॉल एम निकालते हैं, एन अपॉन टू, एन आपका ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन बाई टू जो है कितना आने वाला है, ten upon ten plus ten, ten by ten point five, दस दशमलव पाँच जो है सी एफ के बीच में आ रहा है एज लाइक फोर्टीन, तो कितना आ रहा है थर्टी, तीस कहाँ से, अच्छा हाँ ये तीस, तीस नहीं आना चाहिए ना, पच्चीस आना चाहिए था, ट्वेंटी फाइव आना चाहिए था ना, मीडियन इक्वल। हम्म, कहाँ कहीं मिस्टेक तो नहीं हो गया ना, वही देख रहे हैं। सी एफ के बीच में जो है टेंथ टर्म जो है फोर्टीन, एम की वैल्यू सी की वैल्यू एक्चुअल में हम लोग जो है, अ, यहाँ पर मिस्टेक गल, गलती किए, मिस्टेक ये कर रहे हैं, तो ये अपन चेक करते हैं ना, फोर्टीन यही एम होता है, स्मॉल एम की वैल्यू तो यही होती है, एन अपॉन टू ही होती है, ये चेक करते हैं कि किसके बीच में लाई कर रहा है ना, तो ये जो है एक्चुअल में फोर्टीन ही लिखते हैं, मतलब ये टेन पॉइंट फाइव ही लिखते हैं, ये बस देखते हैं किसके बीच में लाई कर रहा है, तो एम की वैल्यू तो यही होती है एन अपॉन टू, क्योंकि फॉर्मूला में एम लिखा है और एम की वैल्यू एन बाई टू ही होती है, और ये लाई देखते हैं विच इज लाई, ऐसा which is lie in C F fourteen, तो ये तो बस बताता है कि हमको क्लास कौन सा लेना है वो, लेकिन एम की वैल्यू तो टेन पॉइंट फाइव ही लिख ली है, एम की वैल्यू टेन पॉइंट फाइव ही लिखना है भाई, यहाँ पर टेन पॉइंट फाइव ही चलेगा। ये मिस्टेक हुआ था, मिस्टेक समझ में आया क्या हुआ?
नहीं नहीं, एन इवन और से लेना देना नहीं होता है। ये एम की वैल्यू एक्चुअल में एन बाई टू ही होती है, एनथ टर्म नहीं लिखा जाता है, ये एन बाई टू ही लिखा जाता है। एम की वैल्यू यही होती है, बस ये देखना पड़ता है कि जो सी एफ में किस हमको क्लास कौन सा लेना पड़ता है, तो ये देखना पड़ता है टेन पॉइंट फाइव कौन से टर्म में है। सी एफ में फोर्टीन के बीच में लाई कर रहा है तो क्लास ये मिल जाता है, लेकिन एम की वैल्यू तो यही होती है, क्योंकि फॉर्मूला में क्या होता है एम स्मॉल एम होती है और स्मॉल एम की वैल्यू ये किसके बीच में लाई कर रहा है वो नहीं देखते हैं, ठीक है। तो मिस्टेक यहाँ था और कहीं नहीं है, यहाँ पर आपका टेन पॉइंट फाइव ही होगा। इसको मल्टीप्लाई करो कितना आएगा ट्वेंटी, और ये जो है दस दशमलव पाँच में से सात गया टू पॉइंट फाइव कि थ्री पॉइंट फाइव, और जो है क्या बोल रहे लास्ट टाइम में m की वैल्यू अगर ऐसा हुआ होगा तो हो सकता है हम लोग पिछले में गलत किए होंगे, रॉन्ग किए होंगे। M की वैल्यू यही लिखा जाती है, लेकिन ठीक है, m की वैल्यू जो आती है ना एन बाई टू की वैल्यू करती है, यही m की वैल्यू होती है, ठीक है। अगर, अगर मैं पिछले में रख दिया होगा तो वहां मिस्टेक हुआ होगा, ठीक है। M की वैल्यू यही होती है, ये चीजें आपको ध्यान देना है। M की वैल्यू जो किसके बीच में लाई कर वो एल वन फाइंड करने के लिए वो करते हैं, हो सकता है मैंने वहां रख दिया होगा वैल्यू। M की वैल्यू याद रख लेना एन अपॉन टू ही होती है। बस ये देखना है हम लोग को क्लास कौन सा लेना है, तो क्लास इंटरवल के लिए ये जो है देखना पड़ता है कि किसके बीच में लाई कर रहा है, वो क्लास फाइंड करने के लिए ये देखना पड़ता है सी एफ में, ठीक है। बाकी एम की वैल्यू रखना यही रहती है, ठीक है। तो ये चीजें यही आएगा। अब टेन पॉइंट फाइव में सेवन माइनस करोगे तो कितना आएगा three point five, three point five by seven into ten करोगे तो ये कितना आ जाएगा बोलो, twenty plus zero point five, zero point five into ten, और ये कितना आने वाला है ट्वेंटी प्लस फाइव, और ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। ये बात आई समझ में सबको? समझ में आ गया? किसी को ऐसा तो नहीं कहीं कहीं रॉन्ग किए हैं? बस ये चीजें ध्यान देना। हो सकता है कि मैं पिछले जो लास्ट क्लास में जो है शायद इसकी वैल्यू को रख दिया होगा, ठीक है, तो वहां पर वो रॉन्ग हो गया होगा, लेकिन हमको रखनी कौन सी रहती है, एम की वैल्यू एन अपॉन टू ही रखनी पड़ती है, और ये एन अपॉन टू ही रखनी। हाँ, ये किसके बीच में हमको क्लास कौन सा लेना है, क्लास फाइंड करने के लिए देखा जाता है कि सीएफ में ये किसके बीच में लाई कर रहा है, ठीक है। तो जो 14 के बीच में लाई कर रहा है इस वजह से हम ये क्लास इंटरवल चुनते हैं, अदरवाइज आपको लेनी है एम की वैल्यू तो यही लिखनी है, ठीक है। तो आया यहाँ पर समझ में। थर्ड केस आते हैं। थर्ड आपको क्या फाइंड करना है, मोड, मोड फाइंड करना है।
और मोड के लिए तो एकदम सिंपल ही है, बस आपको सी एफ में सबसे बड़ा देखना है, ठीक है। सबसे बड़ा कौन है भाई, एफ में, एफ में सबसे बड़ा कौन है, देखो सेवन ही है, तो सेवन के सामने वाला क्लास इंटरवल ये एफ जीरो, ये एफ वन है, ये एफ टू हो गया, ठीक है। तो अगर मैं बोलूंगा सबसे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी एफ वन कौन होगा, ट्वेंटी, एफ वन कौन हो गया सेवन, तो ऊपर वाला कौन हो गया एफ जीरो, ऊपर वाला कितना था फाइव, और एफ ऑफ टू कितना हो गया ये भी फाइव, एल वन कौन हो गया आपका इसके जस्ट सामने वाला कौन है ट्वेंटी टू थर्टी, तो ये जो है एल वन जो है ट्वेंटी हो गया, ठीक है। आई कितने का अंतर है बोलो, दस दस का अंतर है। तो फॉर्मूला क्या होता है, जेड बराबर L one plus F one minus F zero divide by two times F one minus F zero minus F two into I. इसका भी आंसर ट्वेंटी फाइव ही आना चाहिए भाई, इसका भी आंसर ट्वेंटी फाइव ही आना चाहिए। तो एल वन कितना है ट्वेंटी प्लस एफ वन कितना है देख लो, सबसे बड़ा एफ वन कौन है सात, सात माइनस पाँच डिवाइड बाई चौदह माइनस पाँच माइनस पाँच इंटू में दस, ये कितना आएगा ट्वेंटी प्लस सात में से पाँच गया दो गुणा दस बीस हो गया, बीस बटा और ये जो है पाँच पाँच दस, चौदह में से दस गया चार, चार पाँच छः बीस, कट के कितना आने वाला है ट्वेंटी फाइव आने वाला है। तो तीनों के केस में क्या दिखा, इन तीनों के केस में हमको दिखा कि मीन मीडियन मोड आपस में कैसे हैं, इक्वल हैं। बात आई समझ में? अब यस या नो करके बताओ कमेंट में, सबको समझ में आया ये केस कि जब फ्रीक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन अगर हम कैसे कर दें, जब भी अगर हम फ्रीक्वेंसी का डिस्ट्रीब्यूशन कंटिन्यू जैसे बढ़ रहा है वैसे ही घटा रहे हैं तो वो जो है हमेशा मीन मीडियन मोड इक्वल ही देता है। देख लो अच्छे से, ये वाले ग्राफ पर ही आप गौर फरमाओगे। देखो सबसे पहले कितनी थी, जीरो से दस के बीच में दो था। अगर मैं इस क्वेश्चन का ग्राफ बनाने बैठूं, ठीक है, इस क्वेश्चन का अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो कैसा बनेगा ग्राफ, ऐसा कुछ बनेगा। देखो इस क्वेश्चन का ग्राफ और आपका डिस्ट्रीब्यूशन बता रहा हूँ। यह जीरो होगा, यहाँ कहीं दस होगा, यहाँ कहीं बीस होगा, यहाँ कहीं तीस है, यहाँ चालीस है, यहाँ पचास है, ठीक है। जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, यहीं तक गया था फिफ्टी तक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फ्रीक्वेंसी को ऊपर से डिनोट कर रहा हूँ, ये है फ्रीक्वेंसी। यहाँ पर मान लो कितना है, ये एक है, फिर दो है, फिर तीन है, फिर चार, फिर पाँच, फिर छः और फिर सात, ऐसे चल रहा है, ठीक है। तो आप जब इसका ग्राफ बनाओगे तो देखो कैसे मिलेगा। यहाँ पर सबसे पहले जीरो से दस के बीच में कितना था आंसर, दो था, तो जीरो से दस के बीच के लिए जो ग्राफ बनेगा वो आपका ये बनेगा, दो तक का ग्राफ। ऐसे ही बनाते हो स्टैटिक्स में ग्राफ, भूल गए आप लोग, टेंथ क्लास वगैरह में पढ़ कर आए होगे। ये आपका ग्राफ बनता है कि जीरो से दस के बीच में दो तक का, फिर दस से बीस के बीच में कितना था, पांच था। ये ग्राफ ऐसा कुछ बनेगा ऐसा, फिर 20 से 30 के बीच में 7 था, 7 ऐसा। फिर इसके बीच में यहाँ से ये वापस ये आया और फिर यहाँ से ये आया। तो जब हम ग्राफ बनाते हैं तो इसके सेंटर पॉइंट पर पॉइंट डालते जाते हैं। तो इसका सेंटर पॉइंट ये हो गया, इसका सेंटर पॉइंट ये हो गया, इसका सेंटर पॉइंट ये हो गया, फिर इसका सेंटर पॉइंट ये हो गया, उसके बाद ये सेंटर पॉइंट। तो जब हम ग्राफ बनाते हैं तो कैसे जोड़ते जाते हैं, ऐसे ही ऐसे ही जोड़ते जाते हैं। ये देखो, तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा कुछ बनता है। तो एकदम जस्ट कैसा है पॉइंट देखो बराबर पे चलते हैं, देखो ये फिर ये फिर ये। तो ये जो है इस केस में मीन मीडियन मोड बराबर आते हैं। तो अच्छे से देखोगे आपको दिख रहा होगा जो एकदम टॉप वाला लाइन होगा यही तो आपका मीन मीडियन मोड है, और ये कोई और नहीं बेटा 25 ही तो है। अच्छे से देख लो, 20 और 30 के बीच में कौन बैठा होता है, 25 बैठा होता है, 25 होता है। तो ग्राफ से भी समझ में आ गया, ये पॉइंट ही अगर आप पता कर लिए कि ये सबसे टॉप वाला पॉइंट कौन सा है, वही आपका मीन मीडियन मोड होगा। और आपको दिख रहा है 20 और 30 के बीच में कौन बैठा होता है, 25, जो कि मीडियन है, मीडियन है, एकदम बीच का नंबर है। आया समझ में ग्राफ? अब ऐसा भी नहीं होना चाहिए, कई बच्चे को लगता है कि अगर ऐसा दे दे तो 0 से 10, 10 से 20, डिस्ट्रीब्यूशन सेम होना चाहिए भाई, 10 से 20, 20 से 30, 20 टू 30, 30 टू 40 और 40 टू 50। ध्यान से देखोगे जो बता रहा हूँ, अगर ऐसा लिखा हूं मैं फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन 2 5 15 6 8, लग रहा है कि अभी बढ़ रहा है कम है, लेकिन नहीं, ये, ये अलग चीज है। देखो इसमें और इसमें डिफरेंस था, यहाँ पर जो दो ये 5 था वही 5 यहाँ भी था, यहाँ पर जो 2 है तो ये 2 होना चाहिए, ये क्या वैसा नहीं है, तो ये इसके केस के लिए अलग आएंगे, ठीक है, इस केस के लिए अलग आएगा। एक मिनट भाई, अब ये बताओ ये चीजें समझ में आई कि नहीं आई इस केस के लिए? यहाँ पर देखो अलग टाइप का लिखा हूं मैं, क्या कोई अगर मैं बोलूं इसका ग्राफ अगर बनाए हम कैसे देखें तो समझ में आ जाएगा ग्राफ से? बोलो भाई। हम्म, इस क्वेश्चन के लिए अगर मैं आपसे बोलूं कि फंक्शन का ग्राफ से समझ में आ जाएगा कि ये किस वाले कौन से क्लास में है ये, तो ग्राफ से आपको समझ में आ जाएगा कि क्या हुआ है, ठीक है। अगर बस बाकी चीजें से मतलब नहीं है, आप यहीं से समझ सकते हो कि ग्राफिकल इसका बना लो। ग्राफ हल्का सा अगर आप प्रैक्टिस कर लिए, ग्राफ दिख रहा है कि किस टाइप से बनेगा ये, तो ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा कि क्या बनने वाला है। देखो इसका जब आप बनाओगे तो ग्राफ में कैसे बनेगा, लाइक ऐसा कुछ बनेगा। ये जीरो, ये जीरो हो गया, ये दस हो गया, टेन हो गया, ट्वेंटी, ये थर्टी, ये फोर्टी, ये फिफ्टी, ठीक है, फिफ्टी तक गया है। सबसे पहले दो मतलब यहीं कहीं होगा, जीरो से दो का मतलब यहीं कहीं होगा दो, ठीक है, जीरो से दस के बीच में दो, फिर पांच मतलब और ऊपर हो गया, फिर आपको सीधा पंद्रह पहुंच गया, बीस से तीस के बीच में टॉप पे आया पंद्रह, ठीक है, पंद्रह के बाद डायरेक्ट छः, छः मतलब यहाँ कहीं आएगा ये, बीस से तीस में तो पाँच, ये, ये, ये आपका दो हो गया, ये आपका मान लो पाँच हो गया, और ये सीधा पंद्रह हो गया। फिर छः कहाँ होगा तो इसके ऊपर में यहाँ कहीं होगा, तो बीस से तीस में बीच में इसका जो ग्राफ ऐसा इधर कहीं आएगा छः, फिर छः के बाद फिर सीधा आठ, फिर ऊपर उड़ गया है, ठीक है। तो छः के बाद ये आठ इसके ऊपर में, तो इसके बारे में नहीं बता, इसको कम कर देता हूँ, मान लो इसको जो है तीन कर देता हूँ, ठीक है। तो ये जो है इसके बीच में ये तीन इधर आएगा। तो ये कौन सा ग्राफ दिख रहा है आपको, कौन सा ग्राफ बन रहा है, तो ये शुरू में ही उठ गया है, फिर कम होना चालू, तो ये इधर, तो ये वाले केस में अलग है। देखो यहाँ पर कम स्पेस है, वहां ज्यादा स्पेस है, और जब कम स्पेस ज्यादा स्पेस वाला हो जाए तो ये ग्राफ से आप समझ सकते हो यहाँ पर इस केस में ये वाला, ये थर्ड वाला केस, यहाँ पर कम स्पेस है, यहाँ ज्यादा स्पेस है, तो मतलब मोड सबसे छोटा आएगा, फिर मीडियन आएगा, फिर मीन आएगा, ठीक है। तो ये केस मिलेगा। अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे, सॉल्व करोगे, तो डायरेक्ट आप समझ जाओगे कि भाई इसका ये आने वाला है। तो ये आप लोग के लिए होमवर्क है कि आप लोग इसको ट्राई करके देखना कि क्या मिलता है, ठीक है। एक ये क्वेश्चन को ट्राई करोगे, एक और क्वेश्चन दे देता हूँ, उसको भी आप लोग को ट्राई करना है। क्लास वही दे रहा हूँ, जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से thirty, thirty two forty, forty two forty, ठीक है। और एक और दे देता हूँ, fifty to fifty to sixty, ठीक है। ये आपका क्लास हो गया, ये आपका फ्रिक्वेंसी हो गया। फ्रिक्वेंसी दे रहा हूँ तीन, बीस और तीस, बीस, तीन, बीस, थर्टी, फिर जो है हम्म, दस आठ दो, ये तो ये डिस्ट्रीब्यूशन किस टाइप से बनने वाला है, सबसे पहले टॉप हो जाएगा फिर ऐसे गिरेगा, ठीक है। अब इसको देख लेना, बना के ट्राई करके देख लेना क्या बनने वाला है। मीन मीडियन मोड में रिलेशन आप देख सकते हो, बता सकते हो, ठीक है। क्या बोल रहे हो? ये वाला लास्ट साइड, इसमें क्या दिक्कत है? ये मैंने बोल रहा हूँ ग्राफ से मैंने बता दिया है, आप इसका क्या निकालो, मीन मीडियन मोड सिंपली निकाल लो और चेक करो कि भाई इसके क्या मीडियन बढ़ा रहा है कि मोड। इस केस के लिए तो तीनों के केस में जो बताया है यहाँ पर आपको मीन हो, मीडियन हो और मोड आपस में इक्वल आया, ठीक है। तो जब कभी भी क्वेश्चन में डायरेक्ट इस टाइप का डिस्ट्रीब्यूशन दिख रहा है, ये, ये समझाने का मकसद क्या था, मकसद ये था यहाँ पर आपको दिख रहा है डिस्ट्रीब्यूशन दो है, पाँच है, सात है, फिर जस्ट वैसे ही कम हो रहा है पाँच, फिर जैसा दो है दो। तो ये इस केस के लिए आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, विदाउट चेक किए डायरेक्ट आप बोल सकते हो कि यहाँ पर जो है डिस्ट्रीब्यूशन कंटिन्यू बढ़े हैं उसी हिसाब से घटे हैं, ठीक है, इंक्रीज हुआ है फिर उसी हिसाब से डिक्रीज भी हुआ, डिक्रीज भी हुआ है। तो इस केस के लिए मीन मीडियन मोड आपस में कैसे होगा, इक्वल होगा। हम्म, ठीक है, क्लियर हुआ ये चीजें। अब आते हैं डिस्ट्रीब्यूशन का, तो हो गया काम, इससे ज्यादा तो और कुछ था नहीं। अब हमारा इंपॉर्टेंट आने वाला है स्टैटिस्टिक्स के अंदर में घुसेंगे, जिसका नाम है random variable. This is a very important topics. वो सारी चीज तो सेंट्रल फ्रिक्वेंसी वगैरह था, अब जो आने वाला है वो है रैंडम वेरिएबल।
कि रैंडम वेरिएबल क्या होता है, ठीक है। इसको अच्छे से समझ लो भाई कि रैंडम वेरिएबल क्या होते हैं। रैंडम एक्सपेरिमेंट जानते हो ना क्या होता है, बता चुका हूँ। probability जब हमने स्टार्ट किया था, जब कॉइन को ट्रायल कराते हैं, जब हम किसी कॉइन को ऐसे फेंक रहे हैं, थ्रो करा रहे हैं, या फिर आप कार्ड्स को फेंक रहे हो, थ्रो करा रहे हो रैंडमली, तो वो जो आता है उसको हम बोलते हैं ट्रायल या रैंडम एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। और उसके ऊपर जो आता है उसको हम इवेंट्स बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं, इवेंट्स बोलते हैं, ठीक है। वो सारी चीजें तो हमने वहां पर करा था। यहाँ पर बात हो रही है कि एक न्यू आ जाता है रैंडम वेरिएबल, कि ये रैंडम वेरिएबल एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है। तो इसमें अगर मैं बात करूँ तो अगर अभी हम टॉपिक्स कौन-कौन सा कवर करेंगे इस चैप्टर में, यहाँ पर सबसे पहला टॉपिक बनेगा आपका रैंडम वेरिएबल क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा अच्छे से जानकारी करेंगे, कुछ एग्जांपल्स दूंगा ताकि आपको हमेशा जिंदगी भर याद रहे भैया रैंडम वेरिएबल ये होता है, ठीक है। रैंडम वेरिएबल का टॉपिक चलेगा। सेकंड केस में जब ये हो जाए, क्लियर हो जाए, तब हम जो है पढ़ेंगे मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन, ठीक है, मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन जो कि वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, ठीक है। और थर्ड जो है इसमें हम लोग पढ़ेंगे फंक्शंस का, ठीक है, जो डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन होता है ना, सीधा वो है जनरेटिंग फंक्शन, जनरेटिंग फंक्शन। अब जनरेटिंग फंक्शन जिसमें हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन पढ़ेंगे, है ना, सारी बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन होते हैं, वो उसके बेस पे यहाँ पर पढ़ेंगे। इसके बाद फिर जो है आपका कुछ एग्जांपल्स वगैरह को देख लेंगे, ठीक है, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन को देख लेंगे, पीवाईक्यू, ठीक है। चलो तो देखो सबसे पहले बात होती है कि भाई रैंडम वेरिएबल क्या होता है। रैंडम वेरिएबल, तो इसकी डेफिनेशन अगर मैं बताऊं रैंडम वेरिएबल क्या होते हैं एक्चुअल में, तो सबसे पहले एक आप कोई एक्सपेरिमेंट उठाओ, ठीक है, एक एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा। Consider a random experiment, random experiment of, आप क्या कर रहे हो, एक पेज को उठाया किसके, एक मिनट, हम्म, टॉसिंग अ ट्वाइस डाइस। आपने एक एक्सपेरिमेंट करना है, किसको, डाइस को थ्रो कराना है, कितने, दो भी दो डाइस, टू डाइस को, ठीक है, क्या करा रहे हो, डाइस के जगह मैं चलो क्या ले लेता हूँ, टू ट्वाइस कॉइन ले लेता हूँ, ठीक है। अगर आप एक साथ दो कॉइन को फेंक रहे हो या टॉसिंग करा रहे हो तो उसी चीज को हम बोलते हैं रैंडम एक्सपेरिमेंट। आपने उसको क्या किया, रैंडम एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है। तो भाई क्या क्या आ सकता है उसके ऊपर, क्या क्या आ सकता है, आउटकम क्या क्या आएँगे, तो आउटकम की बात करूँगा तो आउटकम ये आने वाला है, एक दोनों हेड हेड हो सकते हैं, हेड टेल हो सकता है, टेल हेड हो सकता है, या फिर टेल और टेल हो सकते हैं। ये पॉसिबल आउटकम है जिसे हम सैंपल स्पेस के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसको हम सैंपल स्पेस के नाम से जानते हैं, जो कि आउटकम आता है जो टोटल, ठीक है। मान लो एक्स कोई क्या है, वेरिएबल है इसमें, अगर मैं बोल रहा हूँ एक्स क्या है, कोई वेरिएबल है, और आपको पता है वेरिएबल, वेरिएबल और कांस्टेंट में क्या डिफरेंस होता है, वेरिएबल का मान वेरी कर सकता है, बढ़ सकता है, कम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। इसको हम वेरिएबल के नाम से जानते हैं। कांस्टेंट मतलब जिसकी वैल्यू फिक्स होती है, वो फिक्स है। जैसे आप मैं बोलूं दो ट्रायल कराओगे तो चार, एक दो तीन चार, चार आपके आउटकम हमेशा आने के चांसेस होंगे। तो चार क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। फोर क्या हो गया इसमें, कांस्टेंट, क्योंकि हर बार चार ही आएगा। जब दो ट्रायल कराओगे तो पॉसिबल आउटकम कितने निकलेंगे हर बार, ऑलरेडी चार ही टाइप के आउटकम हो सकते हैं। तो दिस इज कॉल्ड कांस्टेंट, जो कभी बढ़ नहीं सकता, कभी घट नहीं सकता। दो कॉइन को थ्रो कराओगे टोटल चार ही पॉसिबिलिटीज होंगे, दिस इज कॉल्ड कांस्टेंट, ठीक है। लेकिन क्या आ सकता है, कभी भी कुछ भी आ सकता है, तो हमने उसको वेरिएबल नाम देना है, क्योंकि वो वेरिएबल कम भी हो सकते हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं। तो मान लो मैंने एक्स एक वेरिएबल ले लिया और उस वेरिएबल का मतलब यहाँ पर बोल रहा हूँ नंबर ऑफ हेड्स। एक्स को क्या बोल रहा हूँ, इसके वेरिएबल का नाम क्या दे दिया, नंबर ऑफ हेड। अब नंबर ऑफ, तो ये रैंडम वेरिएबल का मतलब वही होता है, उसको काउंट करना, गिनना, क्या चीज आ रही है जो वेरिएबल है ना, उसको काउंट जब करा जाता है तो उसको हम रैंडम वेरिएबल के नाम से जान, जानते हैं, ठीक है। तो ये रैंडम एक्सपेरिमेंट किया, रैंडम एक्सपेरिमेंट में मैंने एक्स एक नाम दे दिया, नंबर ऑफ हेड, हेड की संख्या को काउंट करो। तो भाई जो आउटकम आएगा उसमें क्या क्या पॉसिबल हो सकते हैं, हेड टोटल कितने वेरिएबल मिलेंगे, तो देखो एक्स ये मिलेगा। देन अगर ऐसा है तो एक्स की वैल्यू पॉसिबल क्या हो सकती है, इस रैंडम वेरिएबल की संख्या क्या हो सकती है, नंबर ऑफ हेड क्या क्या हो सकते हैं, एक तो जीरो यानी कि बिना हेड वाले आ सकते हैं, जीरो हो सकता है। एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है, वन हो सकती है। एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है, दो हो सकती है। एक्स की वैल्यू इससे ज्यादा तो नहीं होने वाला, दो हेड से ज्यादा आएगा नहीं, या तो zero head, one head, two head, one head, two head. Clear हुआ? तो रैंडम वेरिएबल कौन से होंगे, ये काउंटिंग में उसकी संख्या क्या आएगी, जीरो वन टू। मैं बोलूँगा नंबर ऑफ हेड तो कितने आ सकते हैं, जीरो भी हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है। This is called random variable. बात आई समझ में कि नहीं? यस या नो जल्दी बताओ।
तो रैंडम वेरिएबल की वैल्यू को हम लोग नहीं जानते हैं, तो जिसको हम लोग नहीं जानते वही है आपका, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन अगर मैं बोलूं तो हम डेफिनेशन क्या लिख सकते हैं, random variable is a real valued function, ठीक है। Random variable is a random variable क्या होता है, is a real valued function, ठीक है। रियल वैल्यूड फंक्शन, ये हमेशा एक रियल वैल्यूड फंक्शन होता है। डिफाइन होता है जो किस पर, डिफाइन ऑन अ, ठीक है, which is define on a sample space, ठीक है, define on a sample space, जो हमेशा सैंपल स्पेस पर डिफाइन होता है, ठीक है। It is denoted by, denoted by capital X, इसको किससे डिनोट करते हैं, कैपिटल एक्स, ठीक है। हाँ देखो, जैसे मैंने कहा, ध्यान से समझना, मैंने ऐसे दो कॉइन्स को ऊपर थ्रो कराया, थ्रो कराना क्या कहलाता है, ट्रायल कहलाता है, या फिर क्या बोलते हैं इसको हम, this is called random experiment बोलते हैं, ठीक है। तो मैंने कहा कि भाई हेड की क्या क्या आ सकते हैं, हेड होने की संख्या, हेड होने की संख्या को काउंट जो करोगे उसको मैंने बोल दिया रैंडम वेरिएबल। जो काउंटिंग करोगे कितनी बार हेड आ सकता है, क्या क्या आ सकते हैं, तो आप देखोगे कि दोनों पॉइंट पर हेड ना हो, एक ये भी केस हो सकता है कि यार भाई दोनों केस ना आए, तो यानी कि उस वक्त रैंडम वेरिएबल आपका क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है, यानी हेड है ही नहीं। दूसरा अगर मैं बोलूँ ठीक है और क्या हो सकता है, तो वन हेड हो सकते हैं, वन हेड ये वाले या ये वाले। फिर मैंने कहा x इक्वल टू हो सकती है, जहां x इक्वल टू क्या है, ये भी क्या है अपने आप में एक रैंडम वेरिएबल है, क्यों, क्योंकि दो हेड भी आ सकते हैं। तो one head, two head, three head, four head, like इस तरह के चीजें, चीजें होना, उसको आप काउंट कर रहे हो, उसी को ही बोलते हैं रैंडम वेरिएबल। आप जैसे मान लो एक डाइस को थ्रो करा रहे हो, एक डाइस को थ्रो करा रहे हो और मैं बोल रहा हूँ which is greater than two, two से बड़ा आने की पॉसिबिलिटीज बताइए, तो दो से बड़ा क्या क्या हो सकता है, तीन भी आ सकता है, चार भी आ सकता है, पांच भी आ सकता है। तो रैंडम वेरिएबल क्या क्या हो सकते हैं, तीन चार पांच, ऐसे तीन हेड, तीन हेड, जैसे अगर इसमें टेन हेड में देखोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। काउंटिंग करोगे ना जहां पर हम उसको गिना जा सकता है, लेकिन वो हमेशा कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है, बदल सकता है, इसीलिए इसको वेरिएबल बोलते हैं, और वो काउंटिंग कर रहे हो इसीलिए उसको रैंडम वेरिएबल बोलते हैं। बात आई समझ में कि नहीं?
ठीक है, वो ये डिपेंड करता है कि आप क्या मान रहे हो, वेरिएबल को आप क्या नाम दिए हो। जैसे आप बोल रहे सकते हो कि नंबर ऑफ टेल बता दो, तो नंबर ऑफ टेल अपने आप में एक रैंडम वेरिएबल बन जाएगा। नंबर ऑफ टेल क्या बन जाएँगे, वेरिएबल बन जाएँगे। कितने हो सकते हैं वेरिएबल, तो क्या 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 आ सकता है उसका आंसर, तो भैया एक टेल भी आ सकते हैं, दो टेल भी आ सकते हैं, या फिर एक भी टेल ना आए तो उसकी भी संख्या जीरो वन टू होगी। मैंने अब मैंने वेरिएबल को बदल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि एक्स जो है ये वो उस वेरिएबल का नाम दो जिसमें दो हेड हो, तो दो हेड कितनी बार आएगा भाई, एक ही बार आएगा ना, तो है, तब उस वक्त आपका नंबर वेरिएबल क्या हो जाएगा, सिर्फ वन हो जाएगा, क्योंकि वो तो एक ही बार आएगा। ठीक है, ठीक है, कंफ्यूजन है, कोई दिक्कत नहीं है, अभी नेक्स्ट एक्सरसाइज में भी, मतलब नेक्स्ट टॉपिक में भी एग्जांपल्स में आप समझ लोगे। ठीक है, ये एक्चुअल में है क्या, इट इज स्पेसिफिक नंबर, तो ये याद रहेगा आपको। ठीक है, स्पेसिफिक नंबर, ये हमेशा एक स्पेसिफिक नंबर के फॉर्म में होते हैं। It is it is specific, it is a, लिख लो, it is a specific number which is different, which is different, हमेशा अलग भी होते हैं, डिफरेंट, विच इज, क्या लिखा मैं, which is different each time. ठीक है, ईच टाइम वो अलग अलग होते हैं। और क्या बोल सकते हैं, वो भी किसमें, द एक्सपेरिमेंट में, ईच टाइम द ट्रायल, जो ट्रायल कराओगे या एक्सपेरिमेंट में, इज द एक्सपेरिमेंट। तो किसी भी एक्सपेरिमेंट में हर टाइम वो एक अलग-अलग नंबर से स्पेसिफिक नंबर मिलता है, उसी को ही बोलते हैं हम रैंडम वेरिएबल। ठीक है, हाँ, लेकिन एक्सपेरिमेंट आपका क्या होगा, रिपीट हो सकता है, ध्यान देना, एक्सपेरिमेंट इज रिपीटेड, एक्सपेरिमेंट को आप रिपीट कर सकते हो। ठीक है, यानी कि एक्सपेरिमेंट इज रिपीटेड, एक्सपेरिमेंट को आप रिपीट कर सकते हो, क्योंकि मैंने थ्रो करा रहा हूँ, एक्सपेरिमेंट को रिपीट कराऊँगा ना। जैसे मैंने ये दो कॉइन है, दो कॉइन को थ्रो कराया, अब दोनों तो कॉइन को थ्रो कराया तो क्या आया भाई, मैं बोला हेड, हेड आने के को वेरिएबल नाम दो, दो तो हेड क्या हो सकता है, हो सकता है दोनों पर हेड ना आए, टेल टेल आ जाए, तो उस वक्त आपका रैंडम वेरिएबल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अच्छा, फिर अगर फिर दूसरी बार फिर उसी को रिपीट किए, फिर से आपने ट्रायल को फेंका, फिर से ट्रायल फेंका, तो हो सकता है यहाँ हेड आ जाए, यहाँ टेल आ जाए, तो उस वक्त आपका रैंडम वेरिएबल क्या हो जाएगा, रैंडम वेरिएबल एक्स बोलोगे वन आएगा। क्यों? क्योंकि उसमें हेड की संख्या एक आ गई। फिर आपने ट्रायल को फेंका, ट्रायल को फेंका तो क्या मिल गया, हेड टेल आया या हेड आया। आपने एक्सपेरिमेंट को रिपीट करना है, अपने एक्सपेरिमेंट को हमको क्या करना है, रिपीट करना है, और हमको वेरिएबल, वेरिएबल का नाम दे दिया मैंने कि हेड आना, हेड आना मेरा रैंडम वेरिएबल होगा, तो उसकी संख्या को काउंट करोगे तो भाई हेड कितनी बार आएगा, तब भी, तब भी हम एक्स इक्वल वन ही बोलेंगे।
फिर आपने फिर से ट्रायल को, एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया और दोनों हो सकता है दोनों आपका क्या आ जाए, हेड हेड आता है, तब मैं बोलूंगा रैंडम वेरिएबल कितना हुआ बेटा, दो हो गया, क्योंकि दो हेड आया। बात आई समझ में? अभी क्लियर हुआ यहाँ से कि हमारे, हमको एक्सपेरिमेंट को रिपीट करते जाना है और आपको अपना नाम देना है कि भाई मेरे लिए रैंडम वेरिएबल ये है, तो वो चीज चेक करो कि वो कितनी बार आ रहा है, उसको काउंट करना, वही आपका रैंडम वेरिएबल बन जाएगा। जैसे मैंने ये एक कॉइन को दो बार फेंका, दो कॉइन को एक बार फेंका, तो भैया यहाँ पर चेक किया दोनों में हेड नहीं आया, तो मैंने बोला रैंडम वेरिएबल मेरा कितना है, जीरो है, नहीं आया। क्लियर हुआ? फिर, फिर थ्रो कराया यानी रिपीट किया, एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया और एक जगह हेड आ गया, तो मैं बोला भाई रैंडम वेरिएबल कितना हो गया, वन हो गया। तो रैंडम वेरिएबल zero one two three four ही समथिंग कुछ हो सकते हैं, हमेशा एक जीरो से ही मिल सकता है, जीरो वन टू, कभी ये पॉइंट में नहीं होते। बात समझ में आई? ये पॉइंट में अभी नहीं हो सकता, इस केस के लिए तो नहीं होगा। अभी मैं सिखाऊंगा उस चीज को भी कि पॉइंट में कब होगा, पॉइंट में कब नहीं होगा, उसको बोलते हैं, है ना। अभी आगे पढ़ेंगे तो डिस्क्रीट पढ़ेंगे और, अ, कंटिन्यूअस पढ़ेंगे। यहां तक आ गई समझ में? अभी देखो एक एग्जाम्पल और समझो, और अच्छा एग्जाम्पल, अभी मेरे माइंड में एक और एग्जाम्पल आ गया और इस एग्जाम्पल से आपको 110% समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। When tossing, when tossing a two dice, आप दो डाइस को थ्रो करा रहे हो, तो भैया दो डाइस को जब आप थ्रो कराओगे तो क्या क्या आ सकता है outcome, this is called sample space. तो सैंपल स्पेस क्या क्या हो सकते हैं? सैंपल स्पेस तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपको रैंडम वेरिएबल आप अपना डिफेंड करोगे ना कि हम क्या चाहते हैं, आप जो चाहते हैं वो रैंडम वेरिएबल बनेगा। तो सपोज करो आपने एक्स एक रैंडम वेरिएबल नाम दे दिया और वो बोल रहे हो कि उनका सम जो ट्रायल पर आएगा, जो भी डाइस पर आएगा, उनका सम ही आपका क्या है, सम ऑफ डाइस। डाइस का सम ही आपने रैंडम वेरिएबल नाम दे दिया। बात समझे अच्छे से? आपने एक डाइस को थ्रो कर, दो डाइस को, दो डाइस लिया है, दो डाइस को एक बार फेंक रहा है, तो फिर जो आपने का एक्स लिया है, एक्स एक वेरिएबल नाम दिया और उस वेरिएबल का नाम क्या दे दिया, सम ऑफ डाइस। आपको डाइस का सम करना है। तो बताओ, आप लोग से मैं पूछ रहा हूं, बताओ वो डाइस की वैल्यू, इस एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है? ये एक्स जो बता दिया वही रैंडम वेरिएबल बनेगा। बोलो भाई एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है? मैंने कहा एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, मुझे आंसर आना चाहिए। फिर से समझाऊं, डाइस को, दो डाइस को थ्रो कराया और जो भी आएगा मुझको क्या मतलब है, क्या आएगा मुझे मालूम नहीं है, लेकिन मैंने एक्स एक नाम दे दिया सम ऑफ डाइस, डाइस का सम जो भी आएगा वही रैंडम वेरिएबल बनेगा। तो बताओ एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, आपसे मैं पूछ रहा हूं, जल्दी बताओ, सब लोग का आंसर आना चाहिए। एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, स्टार्टिंग कहां से हो सकता है?
जल्दी बोलो जल्दी। डाइस समझते हो? लूडो, लूडो देखे हो, खेले हो ना? ऐसे दो डाइस को थ्रो कराने हैं भाई। अब ऊपर पे जो टॉप पर नंबर आएगा उनका नंबर का आपको सम करना है। सिर्फ दो चार छह आठ ही आएँगे, वन प्लस वन भी हो सकता है, वेरी गुड, टू भी हो सकता है, दो चार छह सिर्फ आप बोल रहे हो, इसके अलावा और कुछ क्यों ऑर्डर नहीं आएगा? ऑर्डर नंबर नहीं आ सकते? वेरी गुड, दो से बारह तक, ये हुई सही जवाब, दो से बारह तक ये है सबका स-, असली जवाब। तो जब आप दोनों का सम करोगे वन प्लस वन दो हो सकता है। क्या कभी रैंडम वेरिएबल वन आ सकता है, ये बताओ मुझे। क्या रैंडम वेरिएबल वन आ सकता है? इस केस के लिए जो आपने चुना है एक्स जो है सम ऑफ डाइस, क्या वन आ सकता है? नहीं। क्या जीरो आ सकता है? नहीं। कुछ ना कुछ तो आएगा, वो कितना आएगा? मिनिमम, मिनिमम कितना आएगा? दो आएगा, तीन आ सकता है, क्योंकि एक डाइस पर वन आ जाए, एक डाइस पर दो आ जाए, तो वन और टू तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पांच हो सकते हैं, छह हो सकते हैं, सेवन हो सकते हैं, एट हो सकते हैं, नाइन हो सकते हैं, टेन, इलेवन और ट्वेल्व। ट्वेल्व से ज्यादा नहीं होगा क्योंकि मैक्सिमम सिक्स और सिक्स ही होता है, सिक्स प्लस सिक्स जो है ट्वेल्व देता है। बात आई समझ में? तो आपको एक एक्सपेरिमेंट कराना है डाइस, फिर आपको खुद को चुनना है कि मैं क्या लाना चाहता हूँ, वो आपका रैंडम वेरिएबल बनेगा, तो कितनी उसकी वैल्यू हो सकती है। तो मैं लिखा तो हूँ random variable is a real valued function, एक फंक्शन पर डिफाइन एक वैल्यू देगा आपको, यही तो लिखा हो। देखो random variable is a real valued function, real value मतलब ये रियल वैल्यू मिलेगी और किसी फंक्शन के थ्रू मिलेगा। फंक्शन आपने चुन लिया सम ऑफ डाइस, फंक्शन आपने क्या किया, फंक्शन आपने क्या किया भैया, दोनों का सम ए प्लस बी, यही तो एक फंक्शन है। तो एक फंक्शन रियल वैल्यूड फंक्शन होता है जो डिफाइन होता है सैंपल स्पेस पर। भाई सैंपल स्पेस पर क्या क्या आते हैं, one one, one two, one three, like इस तरह से नंबर आते हैं। तो ये इस डेफिनेशन का ये सीधा सीधा एग्जांपल को डिनोट करता है। इसको डिनोट किससे करते हैं, कैपिटल एक्स है, तो एक्स की वैल्यू टू थ्री फोर लाइक हो सकती है। क्लियर हो गया सभी लोगों को, यस या नो बताओ। और यहाँ पर लिखा हुआ it is a specific number, दिख रहा है कि स्पेसिफिक नंबर होता है विच इज different, हमेशा different होते हैं, ईच टाइम हर टाइम अलग अलग आएगा। The experiment is repeated, experiment आपको रिपीट करना है बार बार। आया सबको समझ में, यस या नो जल्दी बताओ, बोलो भाई, आ गया सबको समझ में, यस या नो? तो अब, अब इसमें जैसे कोई भी एक रैंडम वेरिएबल आएगा, इसके करस्पॉन्डिंग अलग अलग probability होती है। इसके करस्पॉन्डिंग क्या निकलती है, probability. जैसे मैंने एक लिख दिया probability, बोलो एक्स की वैल्यू ट्वेल्व, एक्स इक्वल बारह के करस्पॉन्डिंग क्या पता नहीं, रैंडम वेरिएबल एक्स की वैल्यू बारह के करस्पॉन्डिंग probability बताइए। तो आप लोग बताओ मुझे कितनी आएगी, X की वैल्यू मैंने लिख दिया 12, और 12 एक्चुअल में क्या है बेटा, x की वैल्यू 12 ये है, और 12 का मतलब क्या होता है, 12 का मतलब वो कैसे आया होगा, 6 प्लस 6 जोड़ा होगा आपने, तो 6 और 6 यानी कि बोलना चाह रहा है दोनों का सम 12 आने की PROBABILITY बताओ, तो 12 तो एक ही बार आएगा, वन टाइम आएँगे, लेकिन कितने में से, 36 में से, तो यानी कि इसकी PROBABILITY हर क्या इसको क्या बोलते हैं, रैंडम वेरिएबल के करस्पॉन्डिंग इसकी PROBABILITY निकलते चले जाएगी, ठीक है। तो ये सारे आपस में जो है अपने पॉइंट्स बनते हैं और इनको हम PROBABILITY बोलते हैं। बात आई समझ में कि नहीं? चलो ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स दे सकते हैं आप, कोई दिक्कत, मैंने एक एग्जांपल दे दिया, दूसरा एग्जांपल आप ले सकते हो, मान लो कि height of a boys, height of boys in class, class में बॉयज की हाइट भी अपने आप में एक रैंडम वेरिएबल होगी, अलग अलग हाइट होगी सबकी, होगी कि नहीं होगी? किसी की हाइट कैसी होगी, टू, अ, किसी की हाइट, अब ये बताओ ये पॉइंट में हो सकते हैं कि नहीं हो सकते? क्या ये जीरो हमेशा काउंटिंग में होगा, वन टू थ्री ऐसा पच्चीस तीस बाईस ऐसा कुछ होगा, कैसा होगा? ये, ये, ये आंसर पॉइंट में आ सकता है कि नहीं? यस या नो, जल्दी बताओ, बोलो। Weight of boys in class, बोलो जल्दी बोलो। पॉइंट हो सकता है ना, ये भी हो सकता है किसी का 62 पॉइंट होगा, किसी का 42.1 होगा, 43। This is called continuous random variable. वो पॉइंट में भी आता है, उसको कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल होते हैं, जो ऐसे खड़े खड़े नंबर टाइप के आते हैं, वो कभी पॉइंट में आ ही नहीं सकता, उसको हम बोलते हैं डिस्क्रीट वेरिएबल। क्लियर हुआ? बताओ भाई। Number of girls in class, बोलो ये, ये कभी पॉइंट में आएगा? नंबर ऑफ गर्ल्स को आपने वेरिएबल नाम दिया, नंबर ऑफ गर्ल्स किसी क्लास में वेरिएबल की संख्या को आपने क्या नाम दे दिया, नंबर ऑफ गर्ल्स पूछ रहा हूँ। अब मेरा सवाल, क्या ये पॉइंट में आएँगे कभी? कभी सुने वैसे 2.3 लड़कियाँ हैं क्लास में, 5.6 लड़कियाँ हैं, हैं? इसको ये कभी पॉइंट में हो सकते क्या? नहीं हो सकते। ये हमेशा कैसे होंगे, एक नंबर नेचुरल नंबर टाइप के होंगे। तो ऐसे जो नेचुरल नंबर टाइप के होते हैं उसको हम बोलते हैं डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल, और जो पॉइंट के फॉर्म में होता है बेटा उसको बोलते हैं कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल। तो मेरा कॉन्सेप्ट ये सिखाने का मतलब ये था कि ये जो है दो टाइप के होते हैं, यानी कि जो रैंडम वेरिएबल होता है वो दो टाइप के होते हैं, रैंडम वेरिएबल टू टाइप्स के होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका discrete random variable, discrete random variable, और एक होता है आपका कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल।
क्लियर हो गया सभी को? क्लियर हो गया कि नहीं हो गया भाई बोलो। इस एग्जाम्पल के हिसाब से ये दोनों को आप क्या बोलोगे? कंटिन्यूअस हैं। ये दोनों एग्जाम्पल्स कैसे हैं? कंटिन्यूअस के एग्जाम्पल है। ये कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है और ये आपका कैसा है? डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल है। शॉर्टकट में लिख दिया हूँ, डी आर वी लिख दिया हूँ। तो कुछ रैंडम वेरिएबल कंटिन्यूअस होते हैं, कुछ रैंडम वेरिएबल कैसे होते हैं? डिस्क्रीट होते हैं। कभी भी डिस्क्रीट, डिस्क्रीट का मीनिंग यही होता है जिसको काउंट करते हैं नेचुरल नंबर टाइप के जैसे नंबर होते हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है, जैसे तो वो आपके कैसे होते हैं? डिस्क्रीट होते हैं, ठीक है। लाइक आप लोग को हो सकता है याद होगा, अगर मैं आपसे बोलूं इसका यूज दैनिक जीवन में भी कहाँ होता है, देखो डिस्क्रीट का यूज ज्यादातर होता है, आजकल कंटिन्यूअस भी हो गया। कंटिन्यूअस और डिस्क्रीट में क्या डिफरेंस है, आओ मैं समझाने की कोशिश करूंगा। आप सभी लोगों के घर में एक स्विच बोर्ड होगा, इसका यूज देखो स्विच बोर्ड में करते हैं। कहाँ अब दैनिक जीवन में बोलते हैं ना, इसका यूज कहाँ होता है दैनिक जीवन में। देखो आज के डेट में डिस्क्रीट से कंटिन्यूअस में जाना कितना आसान हो गया। अपने घरों के जो स्विच बोर्ड में जो फैन होते हैं, फैन के जो स्विच बोर्ड होते हैं, पंखे का जो बटन होता है जो गोल राउंड में होता है, याद करो जो पुराने जमाने के हुए करते थे वो हमेशा ऐसे नंबरिंग होते थे, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा जो भी नंबर रहता था, ठीक है, और एरो बना रहता था। जब आप उसको बटन को ऐसे घुमाते थे टक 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 चलता था, यानी कि वो वन पे जाता था, टू पे जाता था, थ्री पे जाता था, फोर पे जाता था, फाइव पे जाता था। इसका मतलब वो जो है कौन से थे? डिस्क्रीट थे। उस वक्त पुराने जमाने में डिस्क्रीट का यूज किया जाता था, वो direct point to point natural number की तरह वर्क करता था। लेकिन आज के जो फैन के जो स्विच बोर्ड हो गए उसमें ऐसे वन है, टू है, थ्री है, फोर है तो रहते हैं, लेकिन उसको आप ऐसे पकड़ के बस घुमाते हैं, स्मूथली घूमता है वो सीधा, तो आप उसको कहीं भी रोक सकते हो। तो वन पॉइंट टू पे भी रोक, रोक सकते हो, वन पॉइंट थ्री पर भी रोक सकते हो, या फिर वन पॉइंट नाइन पर भी रोक सकते हो, जरूरी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो है वो सिर्फ घुमाने का रहता है, तो कितना घुमा रहे हो वो पता नहीं, वो बस घूमता है, यहाँ से लेके यहाँ तक का घूमेगा इतना मालूम है। देखे हो ऐसे बोर्ड्स की नहीं बोर्ड बताओ? स्विच बोर्ड आप ऐसे देखे हो जो पॉइंट, जो आपका एकदम पॉइंट स्मूथली रहता है? और आप लोग तो इंजीनियर हो भाई, आप लोग को तो वैसे भी पता होगा इस टाइप के स्विच बोर्ड आप लोगों ने देखा है। हाँ, उसका नाम है डिस्क्रीट और एक है रैंडम। बोलो भाई, देखे हो कि नहीं देखे हो डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस का यूज? हाँ, अभी भी कई घरों में वैसे ही लगे हुए हैं स्विच बोर्ड जो है नंबरिंग के फॉर्म में चलते हैं, ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट चलता है, ऐसे एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट ऐसे चलते हैं। और कई ठोक स्विच बोर्ड जो है तो स्मूथली होते हैं, वो आपको ऐसे लाइन से घुमा सकते हो। उसका यूज अगर आप बल्ब के पर, बल्ब पर करोगे ना ठीक है, एक एक बल्ब ले लो, घरों, घर का एक बल्ब ले लो, उस पर वो स्विच बोर्ड जोड़ के देखो, उससे क्या पता चलेगा। जब आप उसको करोगे ना कम ज्यादा तो वो जो है ऑटोमेटिक डीन ऐसे लाइट होगा, तो पता चलेगा यार ये कंटिन्यूअस में होता है, बीच में कोई रुकता ही नहीं है। और जो डिस्क्रीट वाला होता है ना, वो डायरेक्ट टू पे जाएगा, थ्री पे जाएगा, डायरेक्ट स्पीड एकदम हाई ऐसे जाता है, तो वो डिस्क्रीट हो जाता है, ठीक है। तो इसका यूज पहले भी करते थे, आज भी करते हैं, दोनों का यूज होता है हर जगह। तो मेरा सवाल ये है कि आप लोगों को समझ में आ गया जो रैंडम वेरिएबल क्या होता है, उसकी संख्या। अब वो दो टाइप के हो सकते हैं, नेचुरल नंबर टाइप के हो सकते हैं, यानी कि जो जीरो से लेके लाइक बढ़ते जाता है वो डिस्क्रीट हो गया, और जो पॉइंट में भी आ जाए उसको कंटिन्यूअस बोलते हैं। बात आई समझ में कि नहीं भाई? बोलो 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 भाई, आया समझ में कि नहीं आया? मैं ज्यादातर ग्राफ प्रीफर करता हूँ कि सब लोगों को ग्राफ से समझ में आना चाहिए, ठीक है। अगर मैं बोलूँ इसका ग्राफ बच्चों कैसा होगा, तो इसका ग्राफ ऐसा होगा, देखो ये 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 इस टाइप के नंबर, मतलब एक खड़ा खड़ा नंबर टाइप का आता है, इसको बोलते हैं डिस्क्रीट। मतलब कोई भी वैल्यू दो होगी, पांच होगी, दस होगी, जीरो होगी, आठ होगी, इस टाइप की चीजें जब आती है तो उसको बोलते हैं डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल। कंटिन्यूअस में कैसा होता है, आपका ऐसा ग्राफ चलेगा, पूरा पूरा पॉइंट वाइज चलते हैं, ये ये कंटिन्यूअस में आता है, ये आपका डिस्क्रीट में आता है, ये एक पॉइंट आएगा, फिर पॉइंट आएगा, फिर पॉइंट आएगा, फिर पॉइंट आएगा, इस टाइप से चलते हैं, नंबर आते हैं। इसके हर पॉइंट इसका आ सकता है, पॉइंट वाले भी आ सकते हैं। This is called continuous random variable, this is called discrete random variable. तो कंटिन्यूअस और डिस्क्रीट समझ गए, आया समझ में? तो जिसकी काउंटेबल वैल्यू होती है तो हम बोल सकते हैं डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल क्या होता है, जिसमें जो है तो जिसमें काउंटेबल वैल्यू होती है ना, इसमें इसको काउंटेबल बोलते हैं, इसको अनकाउंटेबल बोलते हैं, ठीक है, ये याद रख लेना। तो जिसमें काउंटेबल होता है उसको डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल, और जिसमें नहीं होता है उसको कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल बोलते हैं। डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल ये कैसे होते हैं, काउंटेबल होते हैं। और कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल क्या होता है, रैंडम वेरिएबल जो होता है अनकाउंटेबल होते हैं। ये चीजें थोड़ा सा ध्यान होता है, ठीक है। और काउंटेबल मतलब इसकी वैल्यू जीरो से लेके इस तरफ से होती है, और इसमें जो है पॉइंट में भी सारी चीजें हो सकती है, ठीक है।
ठीक है, तो इसके बाद जो है और भी है, इसके बाद probability डेंसिटी फंक्शन वगैरह है, तो उसको जो है नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज मेरे को थोड़ा सा कुछ काम है, मेरे को कहीं जाना है, ठीक है। तो आज की क्लास एक घंटे की ही रहेगी, नेक्स्ट क्लास में इसके जो है probability डेंसिटी फंक्शन वगैरह वो सारी चीजें करेंगे, ठीक है। नहीं नहीं, डिस्क्रीट वाला कभी निगेटिव नहीं हो सकता। निगेटिव कैसे होगा? होगा तो होगा, यस, नहीं होगा तो जीरो बोलोगे ना। मान लो आपका, आपने जो बोला हेड आना, नहीं आया तो जीरो हो गया, जीरो निगेटिव नहीं हो सकते कभी भी, ठीक है। हमेशा जीरो से लेके ऐसे number, countable means zero one two three, इस टाइप के नंबर हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन निगेटिव नहीं होगा। क्लियर है? ठीक है, तो आज की क्लास यहीं समाप्त की जाती है, क्योंकि जो है थोड़ा सा मेरे को काम आ गया है, थोड़ा जाना पड़ेगा, तो बाकी क्लास जो है नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। हम्म, चलिए ठीक है, आप सभी लोगों को bye bye and good night and जय श्री राम, राधे राधे, सारी चीजें एक साथ आप लोगों को।